ओम शांति। आज 30 सितंबर 2021 है। इस पूरे सितंबर मास में बाबा ने हमें लाइट हाउस माइट हाउस बनने के लिए, डबल लाइट बनने के लिए और विदेही अवस्था के लिए Avyakt Ishare दिए हैं। और जैसे कोई भी चीज़ जब समाप्त होती है तो बिंदी लगाई जाती है, ऐसे ही आज भी बाबा हमें सारे ही पुरुषार्थ का विदेही बनने के जो भी बाबा ने हमें बातें बताई हैं उन सब का सार बता रहे हैं, जो कि है बिंदी। तो आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. विदेही बनने की विधि है बिंदी बनना। अशरीरी बनते हो, कर्मातीत बनते हो, सबकी विधि बिंदी है। इसलिए बाप दादा कहते हैं, अमृत वेले बाप दादा से मिलन मनाते, रूह रिहान करते जब कार्य में आते हो तो पहले तीन बिंदियों का तिलक मस्तक पर लगाओ और चेक करो, किसी भी कारण से यह स्मृति का तिलक मिटे नहीं, अविनाशी अमिट तिलक रहे। तो आज बाबा ने हमें विदेही बनने के, अशरीरी बनने के, कर्मातीत बनने के जो बहुत सहज उपाय हैं वो बताए हैं। तीन बिंदी। विदेही या अशरीरी बनना अर्थात मैं हूँ ही आत्मा, भले मैं शरीर का आधार लूँ या ना लूँ, अपने घर में हूँ, लेकिन मेरा जो मूल स्वरूप है, जो मेरा अनादि गुण है और स्वरूप है, वो है बिंदी। और हम जब कर्म में आते हैं तो कर्म करते हुए भी हर बात में, हर ड्रामा की सीन को बिंदी लगा के उसमें बिना फंसे हम आगे बढ़ते जाएं कर्म करते हुए, ये है कर्म से अतीत रहना अर्थात कर्मातीत। तो भले ही हम अशरीरी बनना चाहते हैं या हम कर्मातीत बनना चाहते हैं या कोई भी हम लक्ष्य लें, उसका सार है और उसकी विधि है बिंदी बनना। और अकेली मैं ही बिंदी नहीं हूँ, लेकिन बाबा भी बिंदी स्वरूप है। जब मैं अपने को आत्मा समझ के बाबा को याद करती हूँ तो वो बाबा कहते हैं अक्सर मुरलियों में यथार्थ याद है। क्यों? क्योंकि हम किसी देहधारी को याद नहीं कर रहे, न केवल अपने पिता को याद कर रहे हैं, लेकिन जिसको याद कर रहे हैं उसके जैसा बनते जा रहे हैं, स्वरूप में भी और स्वभाव में भी। और तीसरी बिंदी बाबा बताते हैं ड्रामा की बिंदी, क्योंकि कोई भी बातें जो हो चुकी है यदि वो बार-बार स्मृति में आती हैं तो हम पास्ट में ही जीते रहते हैं। और समय ऐसा है कि हमको पास्ट में नहीं, लेकिन हमको समय को रचना है, फ्यूचर को क्रिएट करना है।
तो अगर फ्यूचर को क्रिएट करने वाला समय का रचयिता ही अगर पास्ट में है, वहीं पे बिंदी नहीं लगाई है, तो फिर समय टीचर बन जाएगा और बनना हमें है। इसलिए इन सभी बातों को हमें अपने अंदर धारण करने के लिए बाबा ने हमें वरदानी समय अमृत वेला बताया है। ये तीन तिलक अपने मस्तक पर हम उस समय लगा लें और पूरा दिन हर कर्म करते उसको चेक करते रहे। ये अविनाशी तिलक ही हमें अविनाशी वरदानों की प्राप्ति कराता है और हमारी स्थिति भी विदेही अविनाशी बन जाती है। ओम शांति।